हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग। मैं नीलेश एंड स्वागत है आपका SUPERFASTCLASSES YouTube channel में। तो गाइज, इस वीडियो में मैं क्लास टेंथ वालों के लिए social science यानी सामाजिक विज्ञान के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आया है। आप ये एक क्वेश्चन देख सकते हो, काफ़ी बार पूछ चुका है आप लोगों के board exam में। देखिए क्वेश्चन क्या है कि राजा राम मोहन राय और स्वामी दयानंद सरस्वती द्वारा स्थापित संस्थाओं के सिद्धांतों में क्या समानताएं थी। ये काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्या समानताएं थी, तो आप इसे देख लीजिए और याद भी कर लीजिए, काफ़ी ये महत्वपूर्ण है। तो चलिए इसका उत्तर मैं बताता हूँ। और गाइज देखिए, मैं एक वीडियो में काफ़ी मतलब थोड़े-थोड़े क्वेश्चन लाता हूँ। देखिए इसलिए लाता हूँ कि मैं एकदम मतलब, अ, छानता हूँ क्वेश्चन और कौन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कौन आपके board exam में आ सकता है, उसी को आपको बताता हूँ। ठीक है, कोई भी क्वेश्चन उठाकर आप लोगों को नहीं बता देता, तो इसीलिए मेरा क्वेश्चन परफेक्ट होता है, थोड़ा होता है। और देखिए थोड़ी वीडियो होने का फायदा आपको भी है कि आसानी से याद हो जाएगा। आ, एक ही बार कई पन्ने लिख कर बता दो आपको तो याद भी नहीं होगा, कुछ आपको फायदा नहीं होगा। तो चलिए मैं इसका फाइनली आंसर बताता हूँ। तो फिर एक बार इसका क्वेश्चन पढ़ देता हूँ। राजा राम मोहन राय और स्वामी दयानंद सरस्वती द्वारा स्थापित संस्थाओं के सिद्धांतों में क्या समानताएं थी। तो इसका आंसर आप लोग देख सकते हो, उत्तर देख सकते हो। राजा राम मोहन राय और स्वामी दयानंद सरस्वती द्वारा स्थापित संस्थाओं में निम्न समानताएं थी। क्या समानताएं थी? फर्स्ट आप लोग दाकर लिख लेगो, लिख लेगो क्या कि दोनों ही मानते हैं कि ईश्वर एक है और उसकी पूजा आध्यात्मिक रूप से होनी चाहिए। तो फर्स्ट में तो ये आप लिखेंगे कि दोनों ही मानते हैं कि ईश्वर एक है और उनकी पूजा आध्यात्मिक रूप से होनी चाहिए। उसके बाद सेकेंड में लिख लेंगे कि क्या लिख लेंगे सेकेंड में, दोनों की मान्यता है कि ईश्वर निराकार, सर्वशक्तिमान व सर्वव्यापक है। ये सेकेंड में आप लोग लिख लेगो। क्या लिखोगे कि दोनों ही मान, दोनों की मान्यता है या दोनों ही मानते हैं कि ईश्वर निराकार, सर्वशक्तिमान व सर्वव्यापक है। और इसी में मैंने थर्ड भी लिखवा दिया एक, अगर थर्ड तीन थे पूछ दे तो इसे भी लिख लीजिएगा या और इसे भी याद कर लीजिएगा, तीन थे याद रहेगा, एक भूल जाएगा तो आप लिख लोगे आसानी से। तो ये क्या है आप लोग देख सकते हो, यह है कि दोनों ही मूर्ति पूजा को नहीं मानते, यानी मूर्ति पूजा में दोनों में से कोई भी विश्वास नहीं करता है। ठीक है, तो ये रहा आपका जो हम लोग का क्वेश्चन था उसका आंसर। ठीक, तो नीचे आइए, नीचे कुछ बहुविकल्पीय टाइप के क्वेश्चन लिखा हूँ उसे भी आपको बता देता हूँ। तो नीचे आप लोग क्वेश्चन देख सकते हो, नीचे क्या है। उसके बाद सेकंड क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हो, भारत के राष्ट्रीय आंदोलन के गरम दल के दो नेताओं के नाम लिखिए। ये काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप लोग समझ सकते हो। भारत के राष्ट्रीय आंदोलन के गरम दल के दो नेताओं के नाम। ठीक, तो देखिए जो फर्स्ट है भारत के गरम दल के नेता वो थे बाल गंगाधर तिलक, आप लोग समझ सकते हो। ठीक, उसके बाद सेकेंड थे बिपिन चंद्र पाल, आप लोग याद रखिएगा बाल गंगाधर तिलक और बिपिन चंद्र पाल। तो मैंने साथ में लिख दिया है, अगर आप लिखेंगे तो मैं बता दूं कि कैसे लिखेंगे। इस तरह लिखेंगे कि भारत के राष्ट्रीय आंदोलन के गरम दल के दो नेताओं के नाम निम्न है, फर्स्ट बाल गंगाधर तिलक और सेकंड बिपिन चंद्र पाल, इस तरह लिखेंगे। और उसके बाद आगे चलते हैं, अगला हम लोग का क्वेश्चन है इसमें का थर्ड कि कूका आंदोलन किसने प्रारंभ किया था। कूका आंदोलन, तो भाई कूका आंदोलन मैं बता दूं कि संत गुरु राम सिंह ने प्रारंभ किया था। तो आप लोग याद रखिएगा संत गुरु राम सिंह, और इसका आप आंसर लिखेंगे कि कूका आंदोलन संत गुरु राम सिंह ने प्रारंभ किया था। मैंने इधर साठ में लिख दिया है। तो सो यार इस वीडियो में इतना ही। तो फाइनली बताइए ये वीडियो आपको कैसी लगी। अगर अच्छी लगी तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में अधिक से अधिक शेयर करें। तो थैंक यू गाइज।